आज है लोकतंत्र का महापर्व। आज एक ऐसा दिन जिस दिन हरियाणा की जनता एक बार फिर से सशक्त सरकार बनाने की तैयारी करेगी। 24 अक्टूबर को सबके सामने नतीजे आएंगे। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, हरियाणा विधानसभा चुनाव 2019 है। हरियाणा में आज ही वोट डाले जा रहे हैं। सुबह सात बजे से यह सिलसिला शुरू हो जाएगा, शाम छह बजे तक यह चलता रहेगा सिलसिला। प्रदेश में उन्नीस हजार पांच सौ अठहत्तर पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। इसके अलावा शहरों में बनाए गए हैं पांच हजार सात सौ इकतालीस मतदान केंद्र। अगर बात करें ग्रामीण क्षेत्रों की तो इसकी संख्या है तेरह हजार आठ सौ सैंतीस। तेरह हजार आठ सौ सैंतीस मतदान केंद्र ग्रामीण क्षेत्रों में है। कुल मिलाकर हरियाणा में एक करोड़ तिरासी लाख मतदाता है। देखना होगा कितना ज्यादा वोटिंग परसेंटेज रहता है। आज दो हजार नौ सौ तेईस संवेदनशील बूथ है। इसके अलावा अगर बात करें तिरासी केंद्र ऐसे हैं मतदान केंद्र जो अति संवेदनशील है, उन्हें इस कैटेगरी में रखा गया है। 21 अक्टूबर यानी कि आज प्रदेश की जनता मतदान करने जा रही है। सात बजे से मतदान शुरू हो जाएगा। 24 अक्टूबर को सबके सामने नतीजे आएंगे और यह मालूम हो जाएगा कि हरियाणा की गद्दी पर कौन काबिज होता है। अगर बात की जाए हरियाणा चुनाव की तो अब की बार बहुत दिलचस्प मुकाबला है। एक तरफ बीजेपी, कांग्रेस और जेजेपी, इनेलो सभी पार्टियां दाव बड़े-बड़े लगा रही है अपने प्रत्याशियों पर, वायदे और दावे भी बड़े-बड़े हैं, लेकिन आज हरियाणा की जनता ये तय कर देगी, ईवीएम में किस्मत कैद कर देगी प्रत्याशियों की कि वो किस पर भरोसा करते हैं, क्योंकि आज ही हरियाणा की जनता को चुनना है अपना प्रत्याशी, अपना विधायक और सरकार भी। हालांकि 24 अक्टूबर को सुबह सात बजे से ही ये नतीजे सामने आ जाएंगे, शुरू हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले आज के हम अगर बात करें तो ये जो सिलसिला है वो सात बजे से शुरू हो जाएगा। मॉक पोल होगा। इससे पहले आपको बता दें जो प्रक्रिया है वो यही है कि मॉक पोल होगा। पहले लगभग जो बटन है तीन दबाए जाएंगे ईवीएम के, उसमें देखा जाएगा कि क्या सही तरीके से ईवीएम काम कर रही है कि नहीं काम कर रही है। उसके बाद सब कुछ देखा जाएगा, वहां एजेंट मौजूद होगा और जब सब कुछ प्रक्रिया ये खत्म हो जाएगी उसके बाद जो असल प्रक्रिया है चुनाव की वो शुरू हो जाएगी। सुबह सात बजे से ही मतदाता अपने मत का इस्तेमाल करना शुरू हो जाएंगे। और देखिए अब जनता बहुत जागरूक हो चली है, जागरूकता फैलाई है चुनाव आयोग ने भी, तो उसका असर भी दिखाई देता है। और इसका असर यह होता है कि अब लगातार ऐसी बातें सामने आती है कि जब भी कहीं भी विधानसभा चुनाव होता है, लोकसभा चुनाव आपने देखा, बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते दिखाई देते हैं मतदाता, एक वोटर और आम नागरिक। आज महाराष्ट्र और हरियाणा में विधानसभा चुनाव है, इसके अलावा उपचुनाव भी हैं। इक्यावन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है, दो लोकसभा सीट ऐसी है जहां पर मतदान आज होना है, ये उपचुनाव है। और हरियाणा विधानसभा चुनाव और महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव भी आज है। महाराष्ट्र में दो सौ अट्ठासी सीटों पर जबकि हरियाणा में नब्बे सीटों पर आज मतदान होने वाला है। सुबह सात बजे से कुछ ही समय बाकी है, लगभग 40 मिनट के करीब बाकी है, 50 मिनट के करीब बाकी है। उसके बाद वोटिंग का सिलसिला शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे जो वोटिंग प्रतिशत है वो बढ़ेगा। उसकी जानकारी भी आप तक हम पहुंचाएंगे, क्योंकि Khabrain Abhi Tak पल पल की जानकारी आप तक पहुंचाएगा। ये सुपर कवरेज Khabrain Abhi Tak पर आप देख पा रहे हैं। शहरों में जो मतदान केंद्र है उस पर भी कड़ी नजर है, पैनी नजर है सुरक्षा कर्मियों की। तो जैसे कि हमने आपको जानकारी दी है कि जो बूथ हैं कुछ संवेदनशील है, कुछ अति संवेदनशील है। एक करोड़ तिरासी लाख मतदाता है, इनमें से कितने मतदाता अपने मत का प्रयोग करेंगे ये देखने वाली बात होगी। लेकिन जनता के साथ साथ कई दिग्गज भी आज वोट डालेंगे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर करनाल में अपने विधानसभा क्षेत्र में ही वोट डालेंगे। इसके अलावा टोहाना में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला सुबह सात बजे, ठीक सात बजे वोट डालेंगे। और इसके अलावा बात करें केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर की, तो सुबह सात बजे वो भी फरीदाबाद में अपना मत का इस्तेमाल कर लेंगे। और साथ ही रामबिलास शर्मा जो कि कैबिनेट मंत्री से 2014 के बाद गांव राठीवार में अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे। कैप्टन अभिमन्यु सुबह आठ बजे नारनौंद में मतदान करेंगे, यहीं से चुनाव भी लड़ रहे हैं। कृष्ण बेदी सुबह साढ़े सात बजे शाहबाद में परिवार के साथ वोट डालने जाएंगे, उन पर भी नजर रहेगी हमारी। जनता के साथ साथ कई दिग्गज आज वोट डालेंगे और भूपेंद्र हुड्डा भी आज वोट डालेंगे, कुमारी सेलजा भी वोट डालेंगी। तमाम तरह की जो तस्वीरें हैं वो आप तक पहुंचाएगा Khabrain Abhi Tak. हमारे सभी संवाददाता तैयार है तमाम जानकारी देने के लिए और जो मतदान केंद्र है वहां पर भी आपको लाइव कवरेज हम दिखाएंगे कि फिलहाल क्या माहौल वहां पर है। ठीक छह बजकर पच्चीस मिनट के बाद आपको वहां की तस्वीरें भी हम दिखानी शुरू कर देंगे। लेकिन रामबिलास शर्मा जिन पर नजर बनी हुई है कि वो क्या अब की बार कमाल कर दिखाएंगे, ये तो 24 अक्टूबर की तारीख ही बता पाएगी। लेकिन इतना जरूर है कि एड़ी चोटी का जोर तमाम दिग्गजों ने लगाया है। ये कोशिश रही उनकी कि जनता को समझाए कि वो कितने वायदे और दावे कर रहे हैं और उनमें कितनी सच्चाई है या जनता कितना विश्वास करेगी, ये 24 अक्टूबर की तारीख बताएगी। लेकिन उससे पहले आज का दिन बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। वो इसलिए है क्योंकि लोकतंत्र का पर्व कहा जाता है वोटिंग के दिन को, और आज के दिन आपको मतदान करना है। Khabrain Abhi Tak भी आपसे अपील करता है कि आप घर से निकलिए और जितनी जल्दी हो सके वोट डालिए, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। और खुद भी डालिए और लोगों को जागरूक भी कीजिए कि वोट कितना जरूरी है लोकतंत्र में एक सशक्त सरकार बनाने के लिए, एक अच्छी सरकार बनाने के लिए, अपना एक अच्छा विधायक चुनने के लिए आज आपको घर से निकलना होगा और वोट डालने जाना ही होगा पास के मतदान केंद्र में। इसके अलावा आपको यह भी जानकारी दे दें कि मॉक पोल होना है, जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया। उसके बाद ठीक सात बजे से तमाम जो मतदान केंद्र हैं वहां पर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो समय से ही वोटिंग शुरू हो जाएगी और वोटिंग शुरू होते ही धीरे धीरे जो प्रतिशत है वोटिंग का वो भी शुरू हो जाएगा। इस पर हमारी लगातार नजर बनी रहेगी। एक मीटर हम आपको दिखाएंगे वोटिंग का और उस मीटर के तहत ही आपको ये मालूम होगा कि आखिरकार कितना वोटिंग प्रतिशत हुआ है हरियाणा में आज। और जैसा कि मैंने पहले भी आपको जानकारी दी कि हरियाणा और महाराष्ट्र ये दो राज्य ऐसे हैं जहां पर विधानसभा चुनाव आज हो रहे हैं, यहां पर वोटिंग होगी सात बजे के बाद। और बड़ी बात यह भी है कि आम चुनाव के बाद देश का मूड फिलहाल क्या है, ये दो राज्य बता देंगे, ये दो विधानसभा चुनाव बता देंगे कि आखिरकार जनता आम चुनाव के बाद क्या मूड को बदल चुकी है या मूड वही है जो लोकसभा चुनाव में था, आम चुनाव में था। इस पर भी हमारी नजर रहेगी। तमाम जो पैनलिस्ट हैं, बड़े विशेषज्ञ हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनसे भी आपको रूबरू करवाएंगे, जानकारी वो भी आपको देंगे कि क्या कुछ खास अब की बार इस विधानसभा चुनाव में होने जा रहा है, क्या कुछ ऐसा रहेगा जो आपने पहले कभी देखा नहीं होगा। लोकसभा चुनाव में जो देखने को मिला हूबहू आपको कुछ ना कुछ ऐसा लोकसभा चुनाव की तरह विधानसभा चुनाव में भी देखने को मिल जाएगा। चाहे पिंक बूथ की बात की जाए, चाहे वो जो व्यवस्था अच्छी की गई है, पहले से बेहतर की गई है चुनाव आयोग के द्वारा, उसकी बात की जाए तो तमाम तरह की जो भी जानकारी है वो आप तक पहुंचाएगा Khabrain Abhi Tak, क्योंकि हमने आपसे वायदा किया कि हम सुपर कवरेज आपको Khabrain Abhi Tak पर जरूर बताएंगे, दिखाएंगे कि आखिरकार क्या-क्या तस्वीरें आज हरियाणा से सामने आएंगी। क्योंकि हरियाणा में जो दिग्गज है उनकी किस्मत दांव पर लगी है, कई दिग्गजों की साख दांव पर है, दावे बड़े-बड़े हैं सभी के, लेकिन उन दावों पर कितना विश्वास जनता कर पाती है ये हरियाणा की जनता आज ईवीएम में कैद करके बता देगी। और 24 अक्टूबर को सबसे सामने ये साफ हो जाएगा कि आखिरकार कौन बाजी मार ले जाता है हरियाणा से और अब की बार किसकी सरकार बनने जा रही है। क्या फिर से बीजेपी की या फिर बदलेगी सरकार कांग्रेस की, जेजेपी की, इनेलो की, ये देखने वाली बात होगी। और देखिए पूरे देश की नजरें हरियाणा पर टिकी हुई है, महाराष्ट्र पर टिकी हुई है कि यहां की जनता क्या कर पाती है, किन मुद्दों को लेकर चलेगी, किन मुद्दों को लेकर वोट आज डाला जाएगा। क्या आज नया हरियाणा देखने को मिलेगा जो वोट प्रतिशत ज्यादा करेगा। और उम्मीद यही है Khabrain Abhi Tak की भी और चुनाव आयोग की भी कि आज हरियाणा की जनता ये बता दे कि वो वोट डालने में जागरूक कितनी है और कितने ज्यादा प्रतिशत आज मतदान वो करके दिखाती है, एक उदाहरण पेश करके दिखाती है। और इसलिए हम कह भी रहे हैं कि कई दिग्गज भी यही संदेश देते नजर आएंगे। सुबह सात बजे से यह सिलसिला शुरू हो जाएगा। रामबिलास शर्मा जो कि कैबिनेट मंत्री 2014 के बाद बने, पूर्ण, पूर्ण बहुमत से सत्ता में बीजेपी सरकार आई थी 2014 में, उसके बाद बने, वो भी आज वोट डालेंगे सात बजे करीबन। जो समय है वो तो दे रखा है साढ़े सात का कृष्ण बेदी का, और शाहबाद से परिवार के साथ वोट डालते नजर आएंगे। वो तस्वीरें आपको दिखाएंगे। जनता के साथ साथ जो कई दिग्गज है वो अपने मत का इस्तेमाल कुछ ही देर बाद करेंगे। लगभग अब समय बचा है सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस मिनट, उसके बाद वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। और टोहाना की बात करें, चाहे बात करें भूपेंद्र हुड्डा की, रोहतक की बात करें, बात करें सोनीपत की, कविता जैन की, तो बड़े-बड़े नाम हैं, बड़े-बड़े काम इन्होंने करने के दावे किए हैं, लेकिन ये काम कितने ज्यादा सफल हुए हैं, क्या उन कामों के बिना पर इनको आज जनता वोट देगी या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल जो देखिए तस्वीरें हम आपको लगातार दिखाएंगे, सुरक्षा चाक चौबंद है, पहले से ही तैयारियां पुलिस के द्वारा कर ली गई थी, सुरक्षा को लेकर कोई भी कोताही बरती नहीं जाएगी। पूजा वर्मा हमारे साथ अंबाला से लाइव जुड़ चुकी है, अनिल मोर करनाल से लाइव जुड़ चुके हैं। दोनों के पास बारी-बारी चलते हैं। पहले चलेंगे करनाल, सीएम सिटी करनाल, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण ये विधानसभा की सीट। अनिल मोर, फिलहाल बताइए कि मॉक पोल की तैयारी चल रही होगी, उसके बाद सात बजे वोटिंग का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा, क्या ताजा जानकारी आपके पास, और दर्शकों को बताएं कि प्रक्रिया किस तरह से शुरू होगी और दिक्कतें परेशानी ना हो, चुनाव आयोग ने ऐसी क्या व्यवस्था कर रखी है अब की बार इस विधानसभा चुनाव में।
देखिए, बिल्कुल वो घड़ी आ गई है जब जो हरियाणा के मतदाता है, करीब एक करोड़ बयासी लाख बयासी हजार के करीब जो मतदाता है अपने मत का इस्तेमाल करेंगे। मैं खुद करनाल में खड़ा हूं। सबसे पहले मैं इस मतदान केंद्र को दिखाना चाहूंगा जहां पर मुख्यमंत्री अपने मत का इस्तेमाल करेंगे। मतदान केंद्र को देखकर ही खुद अपने आप ही फील आ जाएगा कि मुख्यमंत्री यहाँ पर आने वाले और अपने मत का इस्तेमाल करने वाले। और कहीं ना कहीं जो चौदहवीं लोकसभा को लेकर जो एक करोड़ बयासी लाख बयासी हजार मतदाता जो अपने मत का इस्तेमाल करेंगे, उसके लिए पूरी तैयारियां हो चुकी है। सात बजे से जो वोटिंग है वो शुरू हो जाएगी, शाम छह बजे तक वोटिंग होगी। और कहीं ना कहीं इस बार जो एक लोग ज़्यादा से ज़्यादा मत का इस्तेमाल करें, ज़्यादा से ज़्यादा जो मतदान प्रतिशत हो, उसके लिए भी कहीं ना कहीं प्रशासन की तरफ से, चुनाव आयोग की तरफ से अपनी तैयारियां पूरी कर ली गई थी, लोगों को जागरूक किया गया था। अब लोग कितना मत का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अगर आज मौसम की बात करें, जो मौसम विभाग है उसका भी कहना कि मौसम काफ़ी सुहाना रहने वाला है, तो ऐसे में उम्मीद है कि जो मतदान प्रतिशत है वो काफ़ी ऊपर रहने वाला है। मुख्यमंत्री की अगर बात करें, मुख्यमंत्री इस मतदान केंद्र पर करीब पौने दस बजे के करीब पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री फिलहाल चंडीगढ़ में है, पौने आठ बजे उनकी ट्रेन है, ट्रेन से मुख्यमंत्री इस मतदान केंद्र पर आएंगे और पौने दस बजे के करीब मुख्यमंत्री यहाँ पर आके अपने मत का इस्तेमाल करेंगे। और पूरे प्रदेश की अगर बात करें, पूरे प्रदेश में तैयारियां पूरी कर ली गई है। अगर सुरक्षा बलों की अगर बात करें, केंद्र की तरफ से एक सौ तीस टुकड़ियां सुरक्षा बलों की भेजी गई है। वहीं सवा लाख के करीब, सवा लाख के करीब जो सरकारी कर्मचारी है जिनकी इस चुनाव प्रक्रिया में ड्यूटियां लगाई गई है, सवा लाख के करीब कर्मचारी अपनी जो ड्यूटी है वो ड्यूटी अपनी करेंगे। और जो एक मत है,
अनिल मोर, जानकारी ये भी मिली थी कि मुख्यमंत्री ट्रेन में तो आएंगे ही, उसके बाद साइकिल से भी मतदान केंद्र तक पहुंचेंगे, क्या ये जानकारी पुख्ता है, क्या ऐसा होने वाला है आज?
बिल्कुल देखिए, ऑफिशियली जो मुख्यमंत्री का जो टूर प्लान है उसमें ये जारी तो नहीं किया गया, लेकिन मुख्यमंत्री पौने दस बजे के करीब जो करनाल रेलवे स्टेशन है वहाँ पर पहुंचेंगे। जो हमारे पास बातें सामने ये है कि मुख्यमंत्री वहाँ से साइकिल के जरिए ये मतदान केंद्र तक आएंगे और कहीं ना कहीं साइकिल के जरिए मतदान केंद्र तक आने का सीधा सीधा मकसद यही है कि लोगों को जागरूक किया जाए, चाहे हम स्वास्थ्य की बात करें, चाहे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मत के प्रति इस्तेमाल करने की बात हो, तो लोगों को जागरूक करने के लिए मुख्यमंत्री साइकिल के जरिए इस मतदान केंद्र तक आएंगे।
हम्म
वहीं जो दूसरे बड़े नेताओं की बात करें, सबसे पहले हम बीजेपी के बड़े नेताओं की बात करते हैं।
जी
जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष है सुभाष बराला, वो सात बजे उनका पैतृक गांव डांगरा पड़ता है, डांगरा में अपने मत का इस्तेमाल करेंगे। वहीं जो के शिक्षा मंत्री रामविलास शर्मा अपने पैतृक गांव में, उनका पैतृक गांव महेंद्रगढ़ विधानसभा में पड़ता है, अपने मत का वहां इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा चाहे हम बात करें कैप्टन अभिमन्यु की, कविता जैन जो कैबिनेट मंत्री है, कविता जैन अपने मत का इस्तेमाल सोनीपत में करेंगी। जो बाकी के मंत्री है वो भी अपने अपने पैतृक गाँव में, गाँवों में अपने मत का इस्तेमाल करेंगे। वहीं अगर कांग्रेस की अगर बात कर लें, भूपेंद्र सिंह हुड्डा का पैतृक गाँव सांगी है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपने परिवार के साथ सांगी गांव में अपने मत का इस्तेमाल करेंगे। वहीं कुमारी सैलजा का जो वोट है वो हिसार का वोट है, भले वो सांसद अंबाला से रही हो, लेकिन उनका उनका जो वोट है वो हिसार से।
चलिए अनिल मोर आपके पास फिर से आएंगे, कुछ जानकारी और भी आपसे लेंगे।
तो।
फिलहाल अंबाला भी दर्शकों को लिए चलते हैं। पूजा वर्मा अंबाला में इस समय मौजूद है। पूजा वर्मा, आपसे फिलहाल जानना चाहेंगे कि अंबाला में आप मतदान केंद्रों में इस समय मौजूद होंगी, कई मतदान केंद्रों पर गई होंगी। फिलहाल तो जानकारी ये भी दीजिए कि कितने संवेदनशील और अति संवेदनशील यहाँ पर बूथ हैं और फिलहाल क्या तैयारियां चल रही है वहां पर, किस तरह से यहाँ पर मॉक पोल की तैयारी है, ये भी आप बताइए।
बिल्कुल कमल, देखिए अंबाला कैंट और अंबाला शहर के चुनाव होने हैं और ऐसे में अगर बात करें, इस वक्त मैं खड़ी हूं अंबाला कैंट के पोलिंग बूथ पर और आपने बात करी संवेदनशील और अति संवेदनशील पोलिंग बूथ की, तो 131 जो है अंबाला में अति संवेदनशील पोलिंग बूथ है। इसके अलावा अंबाला कैंट से जो कैंडिडेट है बीजेपी से अनिल विज हैं और वहीं आईएनसी से यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से वेणु सिंगला है, तो उनके बीच कड़ी टक्कर मानी जा रही है। और इस वक्त जो है तैयारियां, तमाम तैयारियां दिखाना चाहूँगी जो चल रही हैं पोलिंग बूथ के अंदर। यहाँ पर पोलिंग ऑफिसर्स पहुंच चुके हैं और जो मशीन्स है जिसमें बैलेट यूनिट हो या फिर कंट्रोल यूनिट हो और वीवीपैट मशीन्स जिसमें जो भी मतदाता है वोट करेगा और सात सेकंड के लिए वो देख सकता है कि आखिर उसने किसे वोट किया है, वो तमाम तैयारियां चल रही हैं। अभी भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर यहाँ पहुंच चुके हैं और उन्हीं तैयारियों के साथ ही अभी मशीन्स जो है चेक की जा रही हैं कि आखिर जब मतदान होगा तो उसमें कोई गड़बड़ी ना हो, क्योंकि लगातार अगर हमने देखा है तो ये शिकायतें मिलती थी कि ईवीएम में से गड़ छेड़छाड़ की जाती है, जिसको देखते हुए वीवीपैट लेकर आए थे, चुनाव आयोग लेकर आया था। और इसी की एक सीधे तौर पर अगर बात करें तो जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी हैं हरियाणा के अनुराग अग्रवाल, उन्होंने सीधे तौर पर कहा था कि सबसे अहम है चुनाव आयोग के लिए पारदर्शी तरीके से चुनाव करवाना, ट्रांसपेरेंसी एक होनी बहुत ज़रूरी है और उसको लेते हुए उस, उसी को देखते हुए जो है वीवीपैट मशीन्स लाई गई थी। इसके अलावा आपको यहाँ पे भी ये एक चीज़ दिखाना चाहूँगी कि यहाँ पर कुछ पोस्टर्स जो हैं लगाए गए हैं जिसमें ये दिखाया गया है कि कोई भी मतदाता जो भी अपना यहाँ वोट डालने आए तो उसके बाद कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो वो अहम होने चाहिए ताकि जब वो यहाँ पर आए तो उसे कोई दिक्कत ना हो, जिसमें आप अपना voter ID, passport, driving licence या कुछ भी इन सब जो है डॉक्यूमेंट्स लाना बहुत ज़रूरी है। जब वोट करने आए तो तमाम जानकारियाँ चुनाव आयोग की ओर से दी जा रही हैं। और अगर हम बात कर रहे हैं जिस तरह से कि अम्बाला कैंट में खड़े हैं तो यहाँ पर नौ बजे का टाइम है अनिल विज का, जब वो वोट डालने आएंगे और तमाम आज मतदाताओं का दिन है और हरियाणा का महोत्सव है जिस तरह से, तो उस महोत्सव की तैयारियां भी पूरी होती नजर आ रही हैं। हर पोलिंग बूथ पे इसी तरह की तैयारियां चल रही है। बाहर जो पार्टी है, जो पार्टी वर्कर्स हैं, जो स्लिप्स देते हैं, वोटर स्लिप्स, वो भी अपनी अपनी कुर्सियां और अपने अपने टेंट लगाने उन्होंने शुरू कर दिए हैं। तो सात बजे तक तकरीबन आप मान के चलिए कि पूरी तैयारियां हो जाएगी और मतदाता भी आने शुरू हो जाएंगे और हरियाणा का जो महोत्सव है इसमें शामिल होंगे। जी कमल।
जी, अंबाला से आप लगातार हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अनिल मोर के पास फिर से ले चलते हैं। अनिल मोर, किस तरह से अब की बार हरियाणा विधानसभा चुनाव खास है, आपको जानकारी भी दे रहे थे।
देखिए, इस बार का हरियाणा विधानसभा चुनाव काफ़ी अहम होने वाला है, क्योंकि अगर बात करें पाँच साल पहले बीजेपी आई थी और कहीं ना कहीं जब चुनावी परिणाम आए थे उससे पहले ज़्यादा उम्मीद नहीं थी और कहीं ना कहीं उससे पहले बीजेपी का हरियाणा में उतना ज़्यादा लंबा चौड़ा वजूद नहीं था। बीजेपी की हरियाणा में अकेले दम पर कभी सरकार नहीं बनी थी, लेकिन पाँच साल पहले एक करिश्मा होता है, बीजेपी पूर्ण बहुमत से अपनी सरकार बनाती है। अब पाँच साल हो चुके हैं, पाँच साल बाद अब सरकार को अपना हिसाब किताब लोगों के सामने रखना पड़ रहा है। मुख्यमंत्री ने अपना पूरा का पूरा लेखा जोखा लोगों के सामने रखा, सतहत्तर के करीब रैलियां मुख्यमंत्री ने इस पूरे के पूरे चुनाव में की और कहीं ना कहीं अब बीजेपी के लिए बड़ी अग्नि परीक्षा है। बीजेपी दावा कर रहे हैं कि हम रिपीट करेंगे, एक बड़े बहुमत से, एक बड़े मैंडेट से हम दोबारा सरकार बनाएंगे। वहीं कांग्रेस के सामने भी एक बड़ी चुनौती है कि वो सत्ता में कैसे वापसी करे। दस साल तक कांग्रेस की सरकार है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा लगातार कांग्रेस की तरफ से हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे, प्रदेश को मुख्यमंत्री रहे। अब कांग्रेस के सामने अब ये चुनौती है कि वो किस तरह से सत्ता में अपनी वापसी करते हैं। हालांकि एक महीना पहले तक कांग्रेस में जो एक गुटबाजी थी वो देखने को मिलती थी। एक महीना पहले के करीब जो कांग्रेस में जो एक शीर्ष नेतृत्व है हरियाणा का, उसमें बदलाव किया गया। कुमारी शैलजा भूपेंद्र सिंह हुड्डा को कमान दी गई। अब भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी शैलजा के सामने चुनौती है कि वो किस तरीके से कांग्रेस का प्रदर्शन है वो ज़्यादा अच्छा कर पाए, कांग्रेस को सत्ता में वापसी कैसे ला पाए। इनेलो की बात कर लेते हैं। इनेलो कभी हरियाणा की मुख्य पार्टी होती थी, कई बार ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री बने, पिछले चुनाव में भी इनेलो को मुख्य विपक्षी दल का दर्जा मिला था, लेकिन अब तस्वीर बदल चुकी है। अब इनेलो जहां चुनाव हुए थे जीत कर आए थे उस वक्त मुख्य विपक्षी दल थी, लेकिन अब इनेलो के पास कुछ खास विधायक बचे नहीं है। तकरीबन ज़्यादातर विधायक इनेलो छोड़ छोड़कर बीजेपी में चलेगा। अब इनेलो के लिए अपने अस्तित्व की लड़ाई काफ़ी महत्वपूर्ण है। इनेलो अपना अस्तित्व कैसे बचा कर रखे वो इनेलो के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इनेलो अपना क्या अस्तित्व इस चुनाव में बचा पाएगी वो देखने वाली बात होगी। अब बात कर लेते हैं जेजेपी की। जेजेपी नई पार्टी है, जो चौटाला परिवार में फूट हुई, जो चौटाला परिवार टूटा, चौटाला परिवार के टूटने के बाद एक नई पार्टी अस्तित्व में आती है, जननायक जनता पार्टी, जिसकी कमान पूर्ण तौर पे दुष्यंत चौटाला के हाथों में है। और युवा नेतृत्व को लेकर, युवाओं की, युवाओं को लेकर ये लोगों की तरफ से दावे किए जा रहे हैं, जेजेपी की तरफ से दावे किए जा रहे हैं कि अब की बार युवाओं की सरकार होगी और कहीं ना कहीं जेजेपी का भविष्य कैसा रहेगा वो ये चुनाव निर्धारित करेंगे। पूरा का पूरा चुनाव प्रचार आपने देखा। अगर बीजेपी के चुनाव प्रचार की बात कर लेते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई रैलियां की, अमित शाह, जेपी नड्डा, राजनाथ सिंह समेत जो बीजेपी के तमाम बड़े नेता है, कई राज्यों के मुख्यमंत्री, चाहे हम बात करें योगी आदित्यनाथ की बात करें, हिमाचल प्रदेश के।
हम्म हम्म बिल्कुल, तमाम पार्टियों के नेताओं ने, स्टार प्रचारकों ने पूरा जोर लगाया है और अपनी ओर से ये दावा भी किया है कि अब की बार उनकी सरकार बनेगी। लेकिन ये तो हरियाणा की जनता आज ईवीएम में कैद कर किस्मत उनकी बता देगी आखिरकार 24 अक्टूबर को वो क्या नतीजा बताती है। अनिल मोर और पूजा वर्मा, आप अंबाला और करनाल से दोनों बने रहेंगे हमारे साथ, तमाम जानकारी आपसे लेते रहेंगे हम।